अब देखो पहले बात करेंगे कुछ बीओसी यानी कि बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की अपडेट्स के बारे में। So first of all Thor Love and Thunder का संडे तक का कलेक्शन बन चुका है 64.80 करोड़, जो कि वाकई काफी सही है। एंड अभी तो मंडे, ट्यूसडे एंड वेडनेसडे का भी ऐड होगा। बाकी आपके हिसाब से ये मूवी इंडिया के अंदर कितना कलेक्शन कर सकती है तो नीचे कमेंट करना मत भूलना। एंड साथ में खुदा हाफिज टू का संडे तक कलेक्शन बन चुका है 6.15 करोड़, जबकि ये मूवी और डिजर्व करती है। वहीं अगर बात करें आर माधवन सर की रॉकेटरी के बारे में तो इसका अभी तक कलेक्शन बन चुका है 12.15 करोड़ का। अब अगर बात करें Fast & Furious 10 के बारे में तो रिसेंटली यहाँ से एक वीडियो क्लिप को रिवील किया गया है जो कि मूवी के अंदर एक एपिक स्टंट सीन को टीज कर रहा है। एंड ये वीडियो आपको देखने को मिलेगा डेनिलिया मेलकॉर्स के इंस्टा अकाउंट पर। अब क्योंकि मूवी के अंदर उनका रोल क्या है वो अननोन है, तो इसीलिए कैप्शन में वो लिखती हैं, can't show you what colour and model is my car, can't show you where we are, can't show you who am I, but I can tell you fast and gonna be epic. और बाकी मूवी की फिल्मिंग जारी है, देखने को मिल जाएगी 19th ऑफ मई 2023 को। आप में से कौन कौन वेट कर रहा है प्लीज कमेंट हैशटैग फास्ट टेन या फिर Fast X. और वहीं अगर बात करें upcoming movie the grey man के बारे में तो सब जानते हैं कि आपको इसमें धनुष देखने को मिलेंगे। और रिसेंटली यहाँ से एक वीडियो क्लिप को रिवील किया गया है जिसमें कि आपको एक फाइट सीन देखने को मिलता है between Ryan Gosling, Dhanush and Ana de Armas. हालांकि फाइट अधूरी है पर यार एक बार धनुष का परफॉर्मेंस देखो, वाकई ऑसम लग रहा है। और अगर देख लिया है तो आप में से कौन कौन मूवी के लिए वेट कर रहा है please comment hashtag the grey man. साथ ही अगर बात करें रेजिडेंट इविल सीरीज के बारे में जो कि आपको देखने को मिलने वाली है फोर्टीन ऑफ जुलाई 2022 को एंड इसका रिलीज टाइम है दिन की साढ़े बारह बजे अप्रोक्सीमेटली, आगे पीछे भी हो सकता है, हालांकि ऑफिशियल साइट पर यही शो कर रहा है। और रिसेंटली इस शो से एक ऑफिशियल क्लिप को भी रिवील किया गया है तो एक बार चेकआउट कर लेना। वहीं अगर बात करें इसके प्लॉट के बारे में तो कहानी मेनली फोकस करेगी दो टाइमलाइंस के ऊपर, 2022 की एंड 2036 की। 2022 में हमें देखने को मिलेगा इस इवेंट के बारे में कि असल में ये सब हुआ कैसे, और 2036 में इस चीज के कॉन्सिक्वेंसेस। एंड आप में से कौन कौन शो के लिए वेट कर रहा है तो नीचे हैशटैग रेजिडेंट इविल कॉमेंट करना मत भूलना। अब बात करते हैं स्ट्रेंजर थिंग्स 4 के fan favourite character Eddie Munson के बारे में। तो सब जानती हैं कि एस टी फोर पार्ट टू की एंडिंग में एडी मर चुका है, तो इसीलिए ऐसी अपडेट निकल के आई है कि फैंस ने एक पिटीशन फाइल की है ब्रिंग बैक एडी मंसन के नाम से चार्ज डॉट ओ आर जी वेबसाइट पर, जिसमें कि अभी तक 60,000 प्लस लोग साइन कर चुके हैं। और अगर ये फिगर 75,000 प्लस पहुंचता है तो ये इस वेबसाइट पर टॉप साइंड पिटीशन बन जाएगी। अगर आप भी करना चाहते हैं तो लिंक डाल दिया है टैब पर, वहां पर जाके कर सकते हो एंड साथ में एक लाइक भी।
और बाकी आप में से किस किस को एडी के जाने का दुख है तो नीचे hashtag love you Eddie comment करना मत भूलना। अब देखो अगर बात करें LOTR series the rings of power के बारे में तो रिसेंटली आपको इस शो की तरफ से एक ऑफिशियल प्री टीजर देखने को मिला था जिसका मेन फोकस था एक मीटियोर के ऊपर, जो कि एक some kind of call to action type लग रहा था। पर इस मीटियोर का जिक्र हमें टोल्किन की LOTR बुक्स में देखने को मिलता है, बट फर्स्ट एज में, जो कि असल में गिरता है अर्थ के वेस्ट में एंड ये मिलता है इयोल द डार्क एल्फ को, जो कि इसका यूज करके दो इविल स्वॉर्ड्स यानी कि दो शैतानी तलवारें बनाता है। पहली एंगविल जिसे वो अपने पास रखता है और दूसरी एंग्लिचिल जिसे बाद में कोई और लेकर उसे रीनेम करता है एंड नाम रखता है गटहैंग। हालांकि अगर देखा जाए The Rings Of Power में इस इवेंट का कोई भी काम नहीं है क्योंकि ये फर्स्ट एज का है, तो मे बी ये मीटियोर हिंट है अर्थ में दो ब्लू विजार्ड के आने का या फिर साउरॉन के एज ए एनेटर आने का। और बाकी इसके बारे में फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई के बाद ही मालूम पड़ेगा क्योंकि उस डे पर आएगा इसका ऑफिशियल टीजर या फिर कह सकते हैं एक ऑफिशियल ट्रेलर, जो भी आएगा कम से कम लेंथ में इससे लंबा होगा। तो बस फिर आज के लिए इतना ही, और अगर वीडियो अच्छा लग गया हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर, जो कि आप में से कुछ लोग तो करते हैं और कुछ नहीं करते। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।